आज हम बनाएंगे यूपी स्टाइल में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही फेमस दाल ढोकली रेसिपी। ये रेसिपी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं रुचि वर्मा, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे आने वाले हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज हम बनाने जा रहे हैं यूपी स्टाइल में बहुत ही स्वादिष्ट दाल ढोकली रेसिपी। फ्रेंड्स, यूपी में इसे कई नामों से बुलाया जाता है, दाल पीठा, दाल ढोकली, दाल का दूल्हा या और भी इसके बहुत से नाम हैं। आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपके ज़िले में या आपके यहाँ इसे किस नाम से बुलाया जाता है। प्लीज़ प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। दाल ढोकली रेसिपी बनाने के लिए एक कप हमने अरहर की दाल या तूर दाल ली है। अरहर की दाल हमने छिलके वाली ली है, आप बिना छिलके वाली भी दाल ले सकते हैं। ये देखने में कम स्वादिष्ट लगती पर खाने में ये दाल बहुत ही स्वादिष्ट रहती है। अरहर की दाल को हम कई बार साफ पानी से अच्छे से धुल लेंगे। अरहर या तूर दाल को हमने कई बार साफ पानी से अच्छे से धुल लिया। अब इसे हम कुकर में डाल देंगे। एक कप हमने दाल ली है और सात कप हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि पानी हमें बाद में भी डालना है। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ ही एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच इसमें हम तेल डालेंगे और कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। कुकर को हमने गैस पे चढ़ा दिया और इसे एक सीटी आने तक हम पकाएंगे। दाल जब तक पक रही है तब तक हम आटे की तैयारी कर ले रहे हैं। दो कप हम गेहूं का आटा लेंगे। आटे में हम आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच हम रिफाइंड डाल देंगे। रिफाइंड की जगह आप देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। कुकर में एक सीटी लग चुकी है, अब हम गैस को बंद कर देंगे। दाल को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं क्योंकि दाल हमें आगे भी पकाना है। आटे में हमने थोड़ी सी हींग डाल दी। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ों को हमने आपस में अच्छे से मिला दिया है। अब हम नॉर्मल पानी से आटा गूंथ लेंगे। आटे को हमें बहुत ज़्यादा ना मुलायम गूंथना और ना बहुत ज़्यादा हमें इसे सख्त गूंथना है। आटे को हमें बहुत अच्छे से चिकना करके गूंथना है। आटा अच्छे से गूंथकर तैयार हो चुका है। आटे को अब हम कटोरी या बाउल में ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। आटे को आप 10 मिनट की जगह आधे घंटे के लिए भी ढककर रख सकते हैं। अब हम कुकर का ढक्कन खोलकर दाल को देख ले रहे हैं। दाल अच्छे से पककर तैयार हो चुकी, इसे एक बार हम अच्छे चला लेंगे। दाल में तड़का लगाने के लिए मसालों को देख ले रहे हैं। 10 से 12 कड़ी पत्ते, चार सूखे लाल मिर्च, एक छोटा टुकड़ा गुड़ का, एक छोटा चम्मच सरसों और एक छोटा चम्मच जीरा, चार से पाँच कलियां बारीक कटी हुई लहसुन की, आधा नींबू।
गैस पे हमने भगोना चढ़ा दिया, भगोना अच्छे से गर्म हो चुका। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। अब इसमें बारीक कटी हुई अदरक और हींग से हम तड़का लगा लेंगे। तेल में अदरक और हींग अच्छे से पक चुकी है। तेल में हम लहसुन, जीरा, कढ़ी पत्ते और सरसों और लाल मिर्च सब एक साथ डाल देंगे और इसे मीडियम आंच में पका लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी। अब इसमें मीडियम साइज में कटा हुआ एक बड़ा टमाटर हम डाल देंगे। टमाटर को हम अच्छे से सभी चीज़ों के साथ पका लेंगे। दाल ढोकली रेसिपी में हम मूंगफली के दानों का यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मूंगफली के दानों को हम दाल ढोकली में पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए इसमें दाल ढोकली में हम नहीं डाल रहे हैं। टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम दाल डाल देंगे। दाल को अच्छे से पकाने के लिए इसमें हम चार कप पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसे एक बार हम अच्छे से चला लेंगे। इस रेसिपी में मूंगफली के दाने ऑप्शनल होते हैं, हमें पसंद नहीं, इसीलिए हम इसमें नहीं डाल रहे हैं। अब इसमें एक चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे, साथ ही एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा टुकड़ा हम इसमें गुड़ डालेंगे। इसे एक बार अच्छे से हम मिला लेंगे। इस रेसिपी का स्वाद थोड़ा तीखा और थोड़ा खट्टा मीठा रहता है। दाल जब तक हमारी अच्छे से पक रही तब तक हम ढोकली को तैयार कर ले रहे हैं। आटा भी अच्छे से मुलायम हो चुका है। एक बार इसे अच्छे से हम फिर से गूंथ लेंगे। आटा अच्छे से मुलायम हो चुका। अब आटे की हम मीडियम साइज की लोइयां बना लेंगे। ढोकली बनाने के लिए लोइयां हमें बहुत ज़्यादा ना मोटी बनानी और ना बहुत ज़्यादा हमें पतली बनानी है। आटे को हम चौकी या चकले पर रखकर इसे गोल कर लेंगे। लोई में अब हम सूखा आटा लगा लेंगे और इसे अब हम एक लंबी सी गोल रोटी या किसी भी आकार में आप बना सकते हैं, गोल, तिकोनी या किसी भी आकार में आप बना सकते हैं इसे। रोटी के हमें बीच भाग से मतलब है, आप इसे गोल बनाइए या लंबे या किसी भी आकार में बना सकते हैं आप हैं। हमने लंबी एक गोल रोटी अच्छे से बेल ली है। अब हम एक ग्लास लेंगे, ग्लास में हम सूखा आटा लगाएंगे। अब इसी ग्लास से हम छोटी-छोटी रोटियां काट लेंगे। इस तरीके से हमें छोटी रोटियां काट लेनी है। आप ग्लास की जगह कटोरी या किसी भी कटर का यूज़ कर सकते हैं। अब जितना भी एक्स्ट्रा आटा है उसे हम हटा देंगे। इसी तरीके से बाकी सभी रोटियों को हम बेल कर ग्लास की सहायता से इस तरीके से छोटी-छोटी रोटियां काट लेंगे। अब हम आपको एक ढोकली बनाकर दिखाते हैं। हम एक छोटी रोटी लेंगे, रोटी को हम दोनों साइडों से इस तरीके से पकड़ेंगे और इसे हम बीच में इस तरीके से जोड़ देंगे। इसे हमें बिल्कुल एक फूल की तरह बनाना है। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। हम आपको एक दूसरी दाल ढोकली बनाकर दिखाते हैं। दाल ढोकली बनाने के लिए हम एक छोटी रोटी लेंगे, इसके दोनों सिरों को हम इस तरीके से पकड़ेंगे और इसे हम बीच में लाके जोड़ देंगे।
ये बहुत ही आसानी से और आराम से बन जाती है। इसको बनाने के लिए हमें कोई भी परेशानी नहीं होती है। इसी तरीके से बाकी सभी दाल ढोकलियाँ हम बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप इस तरीके से ढोकली नहीं बना पा रहे हैं तो आप एक गोल रोटी बनाइए और उसे स्क्वायर पीस में काट लीजिए, या आप इसे छोटे छोटे पीसों में भी काट सकते हैं। दाल में एक उबाल अच्छे से आ चुका है। अब एक बार इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। अब हमने जितनी भी ढोकलियाँ बना के रखी, इसमें एक एक करके सभी ढोकलियाँ हम डाल देंगे। ढोकली को हम दाल में मीडियम आंच में 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। ढोकली जब दाल में अच्छे से पकने लगेंगी तो सभी ढोकलियाँ दाल में ऊपर दिखने लगेंगी। ढोकली को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके। अब इसमें हम आधा नींबू का रस डाल देंगे। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप नींबू की जगह इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। पाँच मिनट के लिए दाल ढोकली को हम ढककर पका लेंगे। इसे हमें पूरी तरीके से नहीं ढकना है। अगर हम पूरी तरीके से ढक देंगे तो दाल में उबाल आ जाएगा। ढक्कन को हमें थोड़ा खुला रखकर ही पकाना है। दाल ढोकली को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। दाल ढोकली बहुत अच्छे से पककर तैयार हो चुकी है। सभी ढोकलियाँ दाल में पककर ऊपर आ चुकी, दाल भी अच्छे से गल चुकी है। इससे ज़्यादा हमें अब नहीं पकाना है। दाल ढोकली ठंडी होने पे बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाती है। गैस को हमने बंद कर दिया। अब इसे एक हम कटोरी में निकाल लेंगे। चटपटी मसालेदार स्वादिष्ट दाल ढोकली रेसिपी बनकर तैयार है या दाल के फरे बनकर तैयार हैं। अब इसमें हम हरी पत्ती से इसे गार्निश कर देंगे।
फ्रेंड्स, आपको हमारी दाल ढोकली रेसिपी कैसी लगी है हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे आने वाली अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।